हेलो दोस्तों, Anjana Lall Study में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मेरे आज के वीडियो का शीर्षक है विज्ञान वरदान या अभिशाप। तो चलिए निबंध सीखते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं कहना चाहूँगी कि यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड कमेंट कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लिखेंगे प्रस्तावना। प्रस्तावना में लिखेंगे विज्ञान दो शब्दों से मिलकर बना है। वी का अर्थ है विशेष और ज्ञान का अर्थ है जानना। इस प्रकार किसी विशेष को जानना ही विज्ञान कहलाता है। जैसा कि आप सब जानते हैं, विज्ञान ने आज हमारे जीवन को बदल कर रख दिया है। आज इंसान ने बैलगाड़ी से लेकर अंतरिक्ष तक की यात्रा का सफ़र तय कर लिया है। आज मनुष्य विज्ञान की सहायता से आसमान में उड़ सकता है, कई मीलों की दूरियों को चंद घंटों में पार कर सकता है तथा दूर बैठे अपने साथियों से मोबाइल के ज़रिए बात कर सकता है। परंतु जिस प्रकार से हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, एक सकारात्मक पक्ष जिससे हमने बहुत कुछ अर्जित किया है, वही नकारात्मक पक्ष जहां हमने बहुत कुछ खोया भी है। विज्ञान ने मनुष्य को अपार सुविधाएं प्रदान की हैं, वहीं दूसरी ओर यह दुर्भाग्यपूर्ण है। विवेक से प्रयोग करोगे विज्ञान, अवश्य साबित होगा एक वरदान। मतलब विवेक से यदि हम विज्ञान का प्रयोग करते हैं तो यह हमारे लिए वरदान साबित होगा, अन्यथा विज्ञान की वजह से प्रदूषण, ग्लोबल वार्मिंग, बेरोजगारी और नाभिकीय यंत्रों आदि के विध्वंस ने संपूर्ण मानव जाति को विनाश के कगार पर लाकर खड़ा कर दिया है। अतः एक ओर तो यह मनुष्य के लिए वरदान है, वहीं दूसरी ओर अभिशाप भी है। चलिए अब जानते हैं विज्ञान मनुष्य के लिए वरदान कैसे है। विज्ञान की वजह से मनुष्य का जीवन बहुत आरामदायक हो गया है। आज विज्ञान की सहायता से हम अपने दैनिक कार्यों को मिनटों में निपटा सकते हैं। विज्ञान का सबसे बड़ा लाभ घरों में दैनिक कार्यों में होता है। आज घरों में heater, refrigerator, television, radio, mobile आदि वस्तुएं आ गई हैं, जिनसे हमारा जीवन बहुत ही सुलभ हो गया है। इसी तरह विज्ञान ने यातायात के क्षेत्र में भी बहुत प्रगति की है।
बैलगाड़ी से शुरू हुआ सफ़र अंतरिक्ष तक पहुँच गया है। कई महीनों के सफ़र को मिनटों में तय कर लिया गया है। आज विज्ञान ने जल, थल, आकाश तीनों की दूरियों को माप लिया है। संचार के क्षेत्र में भी विज्ञान ने तेज़ी से प्रगति की है। वन जीबी से शुरू हुआ सफ़र फाइव जीबी तक पहुँच चुका है। वीडियो कॉल, वर्चुअल कॉल विज्ञान की वजह से ही संभव हुई है। आगे लिखेंगे विज्ञान शिक्षा के क्षेत्र में। विज्ञान बनाता ज्ञानवान, पास है इसके हर समस्या का समाधान। विज्ञान के कारण शिक्षा के क्षेत्र में भी बहुत प्रगति हुई है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रोबोट के आ जाने से स्कूलों में पढ़ाने के तरीकों में बदलाव आया है। विजुअल तकनीक के माध्यम से आज कठिन विषयों को भी आसानी से समझा जा सकता है। चिकित्सा के क्षेत्र में तो विज्ञान ने आश्चर्यजनक चमत्कार किए हैं। आज चिकित्सा बहुत आसान हो गई है। आज शरीर के किसी भी भाग का ऑपरेशन किया जाना संभव है। लेजर के आविष्कार से तो बिना चीर फाड़ के ऑपरेशन होता है। अंग प्रत्यारोपण की सुविधा भी विज्ञान की वजह से संभव हुई है। आज स्मार्टफ़ोन पर घर बैठे हम अपना इलाज करवा कर दवाइयों की होम डिलीवरी भी करवा सकते हैं। विज्ञान की एक बहुत बड़ी देन कंप्यूटर और स्मार्टफ़ोन भी है, जिसकी वजह से घर बैठे हम शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं, जो चाहे सीख सकते हैं, घर बैठे बिज़नेस शुरू कर सकते हैं या दुनिया भर की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। विज्ञान की मदद से ही अंतरिक्ष के रहस्य से पर्दा उठा है और वैज्ञानिक अंतरिक्ष के रहस्यों को सुलझा रहे हैं। जहाँ एक ओर विज्ञान से अनेक लाभ हैं, वहीं दूसरी ओर विज्ञान अभिशाप भी है। विज्ञान से सबसे ज़्यादा नुकसान हमारे पर्यावरण को हुआ है। विज्ञान के साधनों से हमारी पृथ्वी और उसके वातावरण को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से नुकसान हुआ है। कारखानों और वाहनों से निकलने वाले धुआँ हमारे वातावरण को गंदा कर रहे हैं, जिससे ग्लोबल वार्मिंग जैसी समस्याएँ बढ़ रही है। पर्यावरण प्रदूषण बढ़ने से जलवायु परिवर्तन हो रहा है, जिससे हमारी प्रकृति को काफ़ी नुकसान हो।
स्टूडेंट्स, यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड कमेंट्स कीजिएगा और यदि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलिएगा। तो चलिए वीडियो कंटिन्यू करते हैं।
अंत में लिखेंगे उपसंहार।
विज्ञान जहाँ एक ओर वरदान है तो दूसरी ओर अभिशाप भी है, परंतु यह बात मनुष्य पर निर्भर करती है कि वह उसका प्रयोग वरदान के रूप में करता है या फिर अभिशाप के रूप में। विज्ञान एक ऐसा साधन है जिसने विकास के मार्ग को खोल दिया है, जिससे बेरोजगारी, भूखमरी, महामारी को ख़त्म किया जा सकता है। लेकिन यह तभी संभव है जब मनुष्य में आत्मिक दृष्टि का विकास हो। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Bye bye.